आजकल मूवी को BOYCOTT करने के लिए एक नया ट्रेंड चल पड़ा है ट्विटर। ट्विटर में हमेशा हमें कुछ ना कुछ ट्रेंडिंग देखने को मिलता है जब भी कोई चीज़ BOYCOTT करनी होती है, खासकर मूवी से रिलेटेड। हाल ही में कुछ समय पहले ट्रेंड कर रहा था BOYCOTT KGF chapter2. क्यों ट्रेंड कर रहा था, BOYCOTT होने की बात क्यों हो रही थी, चलिए आपको पूरा बता दूं। देखिए, आपको पता है सबसे बड़ी मूवी है kgf chapter2, ये सब हम सबको पता है। और केजीएफ चैप्टर 1 जितनी बड़ी हिट हुई थी उसके बाद वेट लोग कर रहे हैं kgf chapter2 का। लेकिन यहाँ पे अचानक से लोग क्यों नाराज़ हो गए, केजीएफ के फैंस क्यों नाराज़ हो गए? देखिए, यहाँ पे बताया जा रहा है मेन वजह है कहीं ना कहीं PrakashRaj. PrakashRaj को जब से इस मूवी में ऐड किया गया है तब से काफ़ी ज़्यादा खबरें, न्यूज़ आपका अफवाहें वायरल हो रही है। पहला था कि प्रशांत, PrakashRaj जो है उनको लिया जा रहा है अनंत नाग की जगह। फिर केजीएफ के जो डायरेक्टर थे उन्होंने साफ-साफ मना किया प्रशांत नील ने कि ऐसा नहीं है, PrakashRaj जो इसमें अलग एक प्रॉपर रूप में दिखने वाले हैं, प्रॉपर कैरेक्टर में दिखने वाले हैं। फिर अगर हम बात करें लोगों की नाराज़गी, तो जैसा आप यहाँ पे ट्वीट्स भी पढ़ सकते हैं लोगों की नाराज़गी किस लिए है। लोग कहीं ना कहीं नाराज़ है PrakashRaj राज के बिहेवियर को लेकर, जिस तरह से वो करंट गवर्नमेंट के बिल्कुल एंटी है, उनके बारे में कुछ उल्टा सीधा बोलते रहते हैं वो। फिर दूसरा जो लोग नाराज़ रहते हैं वो है कि PrakashRaj जो है कहीं ना कहीं हिंदू जो गॉड्स होते हैं, हिंदू देवी देवता होते हैं, उनके बारे में भी उतने पॉजिटिव नहीं है जितने कि फैंस को लगता था कि होने चाहिए। और रिलीजन को लेकर के, गवर्नमेंट को लेकर के जो नेगेटिव उनके व्यूज़ हैं हिंदू हिंदुत्व को लेकर के और आप कह सकते हैं गवर्नमेंट को लेकर के, कहीं ना कहीं उनसे फैंस जो है काफ़ी नाराज़ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी लोग कह रहे हैं कि वो यश के काफ़ी बड़े फ़ैन हैं, लेकिन वो कभी भी जो है PrakashRaj जिस मूवी में हो वो नहीं देख सकते, तो वो इस मूवी को BOYCOTT करेंगे। काफ़ी लोग कह रहे हैं कि प्रशांत नील को टैग करते हुए कह रहे हैं कि क्या आपको पता नहीं है कि PrakashRaj एंटी हिंदू हैं, तो आप इनको क्यों मूवी में ले रहे हैं। तो इस तरह से जो है रिलीजन बेस पे कहीं ना कहीं कमेंट्स आ रहे हैं। कहीं ना कहीं उनका कहना है कि वो फिल्म के बहुत बड़े फ़ैन हैं, यश के बहुत बड़े फ़ैन हैं, लेकिन PrakashRaj के चलते वो इस मूवी को नहीं देख सकते। तो वेल, मैं यही कहूँगा कि क्या हमको एक्टर को जज करना चाहिए कि वो पर्सनैलिटी किस की कौन से साइड को है, कौन से पार्टी को सपोर्ट करते हैं, कौन से रिलीजन को सपोर्ट करते हैं। यस, इतना पता है हमें कि PrakashRaj सपोर्ट करते हैं उमर खालिद को, सपोर्ट करते हैं कन्हैया कुमार को, और अदर जो लेफ्टिस्ट आप कह सकते हैं आइडियोलॉजी वाले लोग हैं उनको सपोर्ट करते हैं। लेकिन क्या हमें उसके बेस पे मूवीज़ BOYCOTT करनी चाहिए? यहाँ पे अगर हम बात करें इस मूवी की तो इसमें पैसा किसी और का लगा है, एक्टर इसमें यश है, तो वेल आपको क्या कहना, क्या किसी के पर्सनल ओपिनियन को लेकर हमें मूवी BOYCOTT करनी चाहिए या नहीं? सब्सक्राइब करें, धन्यवाद।